तो फ्रेंड, आज हम आपके लिए बहुत ही चटपटा बारिश के मौसम का नाश्ता लेके आए हैं, जो कि बारिश में मिल जाए तो बारिश का मज़ा दोगुना हो जाता है और बारिश हो रही हो बाहर न जाना पड़े, इसीलिए आज हम घर पे बना करके तैयार किए हैं समोसे की रेसिपी, जो कि बहुत ही झटपट से बनाएंगे बिना आलू को भूने। ये बहुत ही झटपट से बनेंगे क्योंकि समोसे बनाते बनाते कहीं बारिश निकल ना जाए, इसीलिए हम बहुत झटपट से इसको तैयार करेंगे। तो समोसे बनाने के लिए यहाँ पे हमने ले लिया है डेढ़ डेढ़ कटोरी मैदा। तो एक कटोरी पहले हमने डाला, आधा कटोरी हम फिर से बाद में डाल दे रहे हैं। और इसमें थोड़ा सा हमने अजवाइन लिया है, तो अजवाइन को इस तरीके से क्रश करके डालेंगे, इससे स्वाद बहुत अच्छा आता है और महक खुशबू भी आती है। फिर इसमें हम डाल देते हैं स्वाद के अनुसार नमक। बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालेंगे क्योंकि आलू में भी नमक हम डालेंगे। और इसको अच्छे से सारी चीज़ों को हम मिला लेंगे ताकि नमक और अजवाइन मैदे में बहुत ही अच्छी तरीके से मिल जाए। फिर इसमें हम डाल देते हैं रिफाइंड ऑयल। तो आधी कटोरी से भी कम है ये रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देसी घी से मुलायम खस्ता बनता है, लेकिन रिफाइंड से भी बहुत ही ज़्यादा नरम बने थे। अभी आप देखिएगा ये क्या होता है ना कि ये अंदर से तो नरम होते हैं लेकिन ऊपर से क्रिस्पी समोसे बनते हैं, तो बहुत टेस्टी लगते हैं। फिर देखिए अच्छी तरीके से सारी चीज़ों को हम इसमें मिला लेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से इसमें हम मिला लेंगे इस तरीके से। इतना अच्छा से ये मिल जाए कि इसमें मुट्ठी इस तरीके से बंधने लगे। देखिए मैदा हमारा जो है मुट्ठी में आसानी से बंध रहा है, तो समझ लीजिए कि बहुत ही अच्छे से मोयन हमारा लगा हुआ है इसमें। फिर देखिए कटोरी में हमने आधी कटोरी ही लिया है पानी, इसमें भी पानी बच जाएगा, बहुत थोड़ा सा पानी लगेगा। तो आप इकट्ठे पानी मत डाल के गूंधिएगा, थोड़े थोड़े पानी डाल के इसमें गूंथिएगा। जैसे कि हम मट्ठी का लगाते हैं ना डो, सेम उसी तरह का हमको डो लगा करके तैयार कर लेना है, जैसे हम मट्ठी का डो बना करके तैयार करते हैं। आटा हमारा जितना अच्छा गूंथा रहता है तो samosa हमारा उतना ही अच्छा बनता है, या फिर कोई और हम मैदे का स्नैक बनाते हैं तो वो उतना ही अच्छा परफेक्ट बन करके तैयार होता है। तो देखिए हम इस तरीके से आटे को गूंथ के तैयार कर लेंगे। तो देखिए आटा हमने गूंथ करके तैयार कर लिया। डो हमारा आटे का बहुत ही बढ़िया, बहुत ही परफेक्ट तरीके से लग करके तैयार हो गया है। अब चलिए हम आलू देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमने तीन से चार आलू को अच्छे से मैश कर लिया है छील करके। फिर इसमें हम डाल देते हैं हरी मिर्च। तो मैंने यहाँ पे दो हरी मिर्च डाला है, आप अपने स्वाद के अनुसार डाल दीजिएगा। फिर इसमें हम डाल देंगे अमचूर पाउडर।
अमचूर पाउडर डालने के बाद यहाँ हम डाल देंगे मैगी मसाला। तो मैगी मसाला आप कोई सा भी मसाला डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे मैगी मसाला इसलिए डाला है कि इससे स्वाद बहुत अच्छा आता है, बहुत टेस्टी लगता है। आप लोग ज़रूर ट्राई करिए मैगी मसाला इस तरीके से डाल करके। फिर इसमें हम डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार, क्योंकि नमक आटे में भी पड़ा हुआ है तो हम कम ही नमक थोड़ा डालेंगे। फिर सारी चीज़ों को अच्छे से इसमें हम मैश कर लेते हैं। आप चाहें तो यहाँ लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला और कोई भी मसाला आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो खाने में, क्योंकि ये तला जाएगा ना तो आलू पक जाएगा अच्छे से। समोसे में जब भरा जाएगा तो आलू बहुत ही अच्छी तरीके से पक जाएगा। तो देखिए सारी चीज़ों को अच्छे से इस तरीके से हम मिला लेंगे। अगर कोई मसाला आपको ऐड करना है तो ये मत सोचिएगा कि आलू कच्चा है, क्योंकि आलू जब इसमें फील भरा जाएगा मैदे में, जब हम samosa बना करके तैयार करेंगे तो ये बहुत ही अच्छे से पक जाएगा। फिर देखिए इस तरीके से हम छोटी लोई ले लेंगे और इस तरीके से इसको हम बेल लेंगे। गोल हमें इसको पूड़ी के समान नहीं बेलना, इस तरीके से लंबाई आकार में हमें बेल लेना है। फिर देखिए साइड साइड हम पानी लगा देंगे। ये देखिए साइड साइड पानी लगा करके एक से दो किनारे को पकड़ करके इस तरीके से हम दबा देंगे। फिर इसमें हम भर देते हैं आलू। आलू भर करके साइड साइड भी हम दबा देंगे। पानी हमने लगाया है साइड में भी। और इस तरीके से समोसे हमारे बन करके तैयार हो रहे हैं। ये देखिए दोनों कोनों को पकड़ के इस तरीके से दबा देंगे। फिर इस तरीके से इसमें आलू फिल कर देंगे। फिर इस तरीके से हम बीच से भी इसको दबा देंगे। बहुत आसान है बनाना, अगर आप ट्राई करेंगे तो ज़रूर बना लेंगे, मेरी गारंटी है। बहुत ही आसान तरीका मैंने आपको बताया है। तो देखिए सारे समोसे हमारे कितने बढ़िया बन करके तैयार हो गए हैं, है ना, बन गए हैं बढ़िया हमारे समोसे। तो आइए इनको तल लेते हैं। देखिए हमने कढ़ाई में तेल तुरंत ही चढ़ाया है, क्योंकि हमें गरम तेल इसमें नहीं चाहिए। हमें इसमें बिल्कुल भी लो टेम्परेचर का तेल चाहिए, एकदम लो टेम्परेचर रहे, ताकि हमारे समोसे में बबल्स ना पड़े। अगर टेम्परेचर आपका हाई रहेगा तेल का तो इसमें बबल्स आ जाएंगे, अगर टेम्परेचर लो रहेगा तेल का तो बबल्स बिल्कुल भी नहीं आएंगे। तो देखिए हमारा तेल बिल्कुल मीडियम गरम है। अभी हम इसको और भी ज़्यादा तेज़ कर देंगे तो इसमें बबल्स आ जाएंगे, बिल्कुल भी अच्छे समोसे नहीं बनेंगे। तो देखिए हमने सारे समोसों को इस तरीके से डाल दिया। एक बार हम चम्मच की सहायता से समोसे को इधर उधर से चलाते हुए देखिए पका लेंगे। फिर देखिए थोड़ी देर के बाद हम चेक कर लेते हैं और इस साइड से चलाते हुए बीच से हम बिल्कुल भी चम्मच को नहीं लगाएंगे, क्योंकि अगर बीच से लगा देंगे तो हमारे समोसों में जो है कट लगने का डर रहेगा। तो देखिए साइड साइड से इस तरीके से इसको हम चला लेंगे, अच्छी तरीके से पका लेंगे चलाते हुए।
फिर देखिए हम बराबर चलाते हुए पका लेंगे समोसों को। एक तरफ से देखिए समोसे बहुत ही आसान तरीके से पक चुके हैं। बहुत ही आसान है इसको बनाना, बिल्कुल भी टाइम भी नहीं लगता, बहुत ही झटपट से बन जाते हैं। अगर हम आलू को तलते हैं फिर इसको ठंडा करते हैं तो हमें टाइम लगता है। इस तरीके से बनाएंगे आप तो बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, बहुत ही झटपट से खस्ता खस्ता samosa आप अपने घर पर ही बना करके तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल भी समोसों में बबल्स नहीं है। इस तरीके से देख सकते हैं आप, बिल्कुल भी देखिए बबल्स नहीं है, एक भी बबल्स कहीं आपको समोसे में नहीं देखेंगे। कितने बढ़िया क्रिस्पी समोसे बन करके तैयार हो गए हैं। आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत क्रिस्पी बनते हैं और बहुत ही आसान तरीके से बन जाते हैं। तो देखिए सारे समोसे हमारे तल गए हैं, हमने अलट पलट करके चलाते हुए समोसों को पका लिया है। तो देखिए सारे समोसे अब हम निकाल लेंगे, समोसे हमारे पक चुके हैं। अब चलते हैं सर्व करने के लिए। तो देखिए कितने बढ़िया गर्मा गर्म बरसात के मौसम में समोसे बन करके तैयार हैं। बारिश हो रही हो समोसे मिल जाएं तो क्या ही कहना, और घर पर बनना बनाना हो, कहीं बाहर न जाना हो, तब तो दुगनी खुशी मिलती है ना, बनाने में भी और खाने में भी, क्योंकि हमें पता है कैसा आलू है, कैसा मैदा गूँथा हुआ पहले से नहीं है, तुरंत हमने गूँथा तुरंत बनाया। अंदर से भी देख लीजिए कितना बढ़िया हमारा samosa जो है बन करके तैयार हो गया है। तो लीजिए आप लोग भी ट्राई करिए। बाय।